TVS Raider में आने वाला है किक स्टार्ट। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। रेडर में आपको जो चीज़ की कमी लगती है जैसे कि किक स्टार्ट, तो उसमें कंपनी आपको किक लॉन्च करके देने वाली है। अगर आप लोग रेडर को लेने का प्लान कर रहे हो इस दिवाली, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, सारी आपको मिल जाएगी इन्फॉर्मेशन। और भाई जो वीडियो है लाइक कर देना, साथ ही भाई जो चैनल है सब्सक्राइब कर दो। बाकी आपको क्या क्या चेंजेस चाहिए रेडर में वो आप बताना कमेंट बॉक्स में। तो बात करते हैं आने वाली नई TVS Raider 125 के बारे में, जो कि इसका फेसलिफ्ट वेरिएंट लॉन्च होने वाला है। तो भाई जो नई रेडर आने वाली है इसमें आपको करीब करीब आठ सात बदलाव देखने को मिलेंगे। भाई लगभग आप आठ मान के चलो। जैसे कि इसका जो हेडलाइट है वो आपको मिलेगा नए डिज़ाइन का, जो कि भाई आपको पता है कि TVS कंपनी अपनी बाइकों में हमेशा समय-समय पर हेडलैम्प को चेंज करती है। तो भाई जो लाइट्स है वो आपको मिलने वाली है प्रोजेक्टर की, साथ ही इसके जो डी आर एल्स हैं वो आपको नए डिज़ाइन के देखने को मिल जाएंगे। साथ ही भाई कंपनी इस गाड़ी में आपको अभी देती है फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम। तो इसका भाई जो फ्रंट वाला ब्रेक है ना, उसमें आपको मिलने वाला है सिंगल चैनल ABS। जी हाँ, ये बिल्कुल कंफर्म न्यूज़ है कि रेडर में आपको मिलने वाला है सिंगल चैनल ABS। बाकी जो है पीछे आपको मिल जाता है ड्रम ब्रेक, तो भाई वो आपको ड्रम ब्रेक बरकरार मिलेगा। आने को तो पीछे डिस्क आ सकती है भाई, कंपनी चाहे तो कुछ भी दे सकती है, ठीक है। बाकी जो है इसमें आपको कंपनी लॉन्च करके देने वाली है किक स्टार्ट, जो कि भाई इस गाड़ी की सेल फिगर बहुत अच्छी है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं ना जो इस गाड़ी को किक ना होने की वजह से परचेस नहीं करते हैं। शायद आप भी वैसे हो या फिर नहीं, वो मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने भाई बहुत बार सुना है कि रेडर में किक नहीं है तो लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो कंपनी जो है किक स्टार्ट भी आपको देने वाली है। अगर बात की जाए अगले अपडेट की, तो भाई इसके जो टैंक वगैरह हैं उसकी जो फेयरिंग है उसमें आपको माइनर से अपडेट्स मिल जाएंगे। बहुत बड़ा भाई आपको फेयरिंग में अपडेट नहीं मिलेगा, माइनर सा ही अपडेट मिलेगा। हॉर्स का थ्री डी में लोगो मिलेगा आपको, भाई रेडर की ब्रांडिंग मिल जाएगी थ्री डी में। सीट आपको स्प्लिट की पहले से मिल जाती है, ग्रैब रेल भी आपको मिलने वाला है स्प्लिट का। बाकी यहाँ जो भाई इसके इंडिकेटर्स हैं वो आपको हेलोजन के ही मिलेंगे, लेकिन वो आपको हजार्ड के साथ कंपनी लॉन्च करके देने वाली है। बाकी जो टेल लाइट है वो आपको सेम मिले या फिर आपको नए डिज़ाइन की मिले, उसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। बाकी जो है भाई इसमें आपको पीछे कोई भी कंपनी हगर गार्ड का ऑप्शन नहीं देती है तो वो देगी भी नहीं, टेंशन मत लो। बाकी जो है इसमें आपको सी फेंडर वगैरह जो टेल आईडी है वो ऑलमोस्ट सेम रहेगी। और कंपनी जो है रेडर में कुछ आपको नए कलर्स और नए ग्राफिक्स दे सकती है, जो कि आपको अभी रेडर में करीब करीब छः कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, छः या सात। एक आता है रेड, ब्लैक और आपको मिल जाता है येलो और ब्लू, और एक आपको मिलता है स्काई कलर, साथ ही इसमें दो आ जाते हैं स्पेशल एडिशन जो कि आपको पर्पल ब्लैक और रेड ब्लैक मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें तो हैं। और इसका भाई जो मीटर कंसोल है उसमें आपको ABS का इंडिकेट मिल जाएगा। इसके जो स्विच गियर्स हैं उसमें आपको चेंजेस मिलेंगे भाई, जो स्विचेस हैं वो और भी ज़्यादा प्रीमियम हो जाएंगी। और इसका भाई जो प्राइस है ना रेडर का, वो लगभग बढ़ेगा पाँच से सात हज़ार रुपये के आसपास तक का। जी हाँ भाई, प्राइस इतना तो बढ़ना ही है। और रेडर का जो नया वेरिएंट है फेसलिफ्ट, वो आपको दिवाली से एक दो वीक पहले मिल जाएगा और जो डिलीवरी वगैरह है वो आपको दिवाली पे मिलना स्टार्ट हो जाएगी। अगर भाई आप लोग दिवाली में प्लान कर रहे हो लेने का रेडर का, तो आप लोग वेट ज़रूर करना। बाकी भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।